सो गुड मॉर्निंग गाइस, और 13 जून के Current Affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है, किस आईआईटी ने एक डिजिटल स्टेथोस्कोप जिसका नाम है आयुसिंक ये बनाया? तो आंसर होगा आईआईटी बॉम्बे ने। और इस आईआईटी बॉम्बे ने ही अभी क्वारंटाइन नाम की एप्लीकेशन भी डेवलप की थी। फिर है भोगापुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये बनाया जाएगा आंध्र प्रदेश में। फिर है प्रसार भारती ने अभी कौन सा नया चैनल लॉन्च किया है? तो आंसर होगा डी डी रेट्रो नाम से। प्रसार भारती इसकी स्थापना 1959 में हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और इसके चेयरमैन थे अभी तक ए सूर्य प्रकाश, जो अभी रिटायर्ड हो चुके हैं। इसके सीईओ हैं शशि शेखर वेम्पति। फिर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का नया कार्यकारी निदेशक बनाया गया किसको? एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर विरूपाक्ष मिश्रा को। Union bank of India headquarter Mumbai में है और अभी आपको याद भी होगा कॉर्पोरेशन बैंक और आंध्रा बैंक का मर्जर हो गया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में जानवरों के लिए देश की पहली संगरोध सुविधा यानी कि क्वारंटाइन सुविधा विकसित की गई? तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि उत्तराखंड में है। फिर यस बैंक किस बीमा कंपनी के साथ अपने बैंक इंश्योरेंस के विस्तार की घोषणा की? बैंक इंश्योरेंस मतलब होता है जहां पे जो इंश्योरेंस कंपनी है वो बैंक में आ करके अपने इंश्योरेंस प्रोडक्ट बेचती है बैंक के कस्टमर्स को, इससे दोनों को फायदा होता है। तो आंसर होगा Max Life Insurance. Yes Bank की बात करेंगे, इसके एमडी सीईओ अभी बने थे प्रशांत कुमार। एक्सपीरियंस अवर एक्सपर्टीज इसकी टैगलाइन है और मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के एमडी सीईओ है प्रशांत त्रिपाठी। ध्यान रखना, फिर से सुनो, यस बैंक के एमडी सीईओ प्रशांत कुमार है और मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के हैं एमडी सीईओ कौन? प्रशांत त्रिपाठी। भारत के पूर्व अटॉर्नी जनरल का अभी निधन हो गया, क्या नाम था उनका? अशोक देसाई उनका नाम था। वर्तमान में अटॉर्नी जनरल कौन है? के के वेणुगोपाल है। फिर आयुर्वेद के साथ एलोपैथी का प्रयोग करने वाला पहला राज्य बना था गोवा। मुख्यमंत्री यहाँ के प्रमोद सावंत, गवर्नर है सत्यपाल मलिक। फिर consumer unity and trust society ने आर्थिक संकट के प्रभाव से निपटने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो आंसर होगा यूएनआईडीओ यानी कि United Nation Industrial Development Organisation, जिसका हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में है। फिर भारत के पहले रिमोट हेल्थ मॉनिटरिंग सिस्टम का निर्माण किया किसने? एम्स ऋषिकेश ने। यहाँ पे जो डॉक्टर होंगे वो एम्स ऋषिकेश में बैठकर घर पर ही बैठे हुए जो मरीज होंगे उनकी जांच कर पाएंगे इस सिस्टम के थ्रू। बढ़ते हैं आगे। फिर है सहयोग काजिन सैन्य अभ्यास, ये कहाँ पे हुआ था? तो ये लास्ट टाइम चेन्नई में हुआ था। ये होता है भारत और जापान के बीच में। फिर है डेनियल रॉसी किस देश के फुटबॉल प्लेयर थे? इन्होंने अभी संन्यास ले लिया है, तो आंसर होगा इटली के। मिलान जो नौसैनिक अभ्यास है आ, ये अभी पोस्टपोन्ड हो गया है, मार्च में होने वाला था ये विशाखापट्टनम में, लेकिन कोरोना वायरस के कारण अभी इसे रद्द करना पड़ा और इसे अभी कोरोना वायरस के कारण नहीं कर पाए हम मार्च में। आपसे इसकी थीम पूछी जा रही है, सिनर्जी अक्रॉस सीज। फिर इरडाई ने किस नाम से स्टैंडर्ड हेल्थ बीमा पॉलिसी जारी करने का निर्देश दिया? तो आरोग्य संजीवनी नाम से। इरडाई का हेडक्वार्टर आपका है हैदराबाद में। फिर किस राज्य के द्वारा साइबर सेफ वुमेन पहल शुरू की? तो आंसर होगा महाराष्ट्र के द्वारा। पैडल फिश को किस देश ने विलुप्त घोषित किया?
तो आंसर होगा चाइना ने। फिर भारत का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र ये कहाँ पे बनेगा? बिहार के भागलपुर में। फिर फवाद मिर्जा किस खेल व राज्य से संबंधित हैं? तो घुड़सवार हैं ये, कर्नाटक से हैं। फिर भारत में ऑस्ट्रेलिया के नए उच्चायुक्त यानी कि हाई कमिश्नर किसे बनाया गया? तो आंसर होगा बेरी ओफ्रेल को। स्कॉट मॉरिसन यहाँ के प्रधानमंत्री हैं और कैनबेरा इसकी कैपिटल है। और अभी भारत में ब्रिटेन के नए उच्चायुक्त हाई कमिश्नर बने थे फिलिप बार्टन। फिर एक किस राज्य में एक नया पोर्ट वधावन पोर्ट बनाया जाएगा तो महाराष्ट्र में। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज कर लेते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था QS world university ranking 2021 में भारत का टॉप यूनिवर्सिटी कौन सा रहा? तो भारत में टॉप पे रहा था आईआईटी बॉम्बे। वर्ल्ड लेवल पे ये वर्ल्ड में ये 172 नंबर पे रहा। और अगर बात करें दुनिया में नंबर वन कौन सा रहा इसके हिसाब से तो MIT Massachusetts Institute of Technology USA. और कुछ समय पहले हमने पढ़ा था टाइम्स हायर एजुकेशन की एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग आई थी, उसमें भारत में टॉप पे आईआईएससी बेंगलुरु था, वो वर्ल्ड में 36 नंबर पे था और उसमें टॉप पे था चाइना का सिंघुआ यूनिवर्सिटी। फिर पृथ्वी के सबसे गहरे हिस्से तक पहुंचने वाली महिला कौन बन गई? केथी सुलेवॉन बन गई है। और याद रखना है इनके नाम से एक और पॉइंट, ये अंतरिक्ष में चहलकदमी यानी कि स्पेस वॉक करने वाली अमेरिकी महिला भी हैं। फिर एक गोदरेज ग्रुप की नई एमडी सीईओ बन गई है कौन? निसाबा गोदरेज। फिर एक किसने कर्मभूमि पोर्टल लॉन्च किया? तो पश्चिम बंगाल सरकार ने। तो जो आईटी प्रोफेशनल्स हैं वो अपने राज्य में फिर से लौट रहे हैं, उन्हें राज्य की आईटी कंपनियों से जोड़ने के लिए ये लॉन्च किया। फिर है किस राज्य सरकार ने ऑनलाइन कक्षाओं पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की? तो आंसर होगा कर्नाटक सरकार ने, कक्षा पांचवी तक। फिर है के संगीता चानू को डोपिंग उल्लंघन आरोपों से मुक्त कर दिया गया, इनका संबंध किस खेल से है? वेटलिफ्टर हैं ये। और अगर आपसे पूछा जाए इंटरनेशनल वेटलिफ्टिंग फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो बुडापेस्ट हंगरी में है। फिर है एशियाई शेरों की आबादी में कितने प्रतिशत की रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की गई भारत में? तो आंसर होगा 29%। फिर है उपन्यास अ बर्निंग किसने लिखा है ये नॉवल? तो मेघा मजूमदार ने लिखा है। फिर है पियरे कुरुनजीजा का निधन हो गया, किस देश के राष्ट्रपति थे ये करंट में? बुरुंडी के। बुरुंडी की कैपिटल गिटेगा है, करेंसी है बुरुंडियन फ्रैंक। फिर है गार्गो इंटरनेशनल ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा सोनू सूद को, दिल्ली की एक लुब्रिकेंट कंपनी है ये। फिर किस देश में पहली बार किसी अश्वेत को वायुसेना के चीफ ऑफ स्टाफ पद पर नियुक्त किया गया? आंसर होगा अमेरिका। और जिनको नियुक्त किया गया उनका नाम है जनरल चार्ल्स ब्राउन जूनियर। बढ़ते हैं आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये आपका है शंघाई चाइना में। अच्छा, एक प्रश्न आप लोगों के लिए, न्यू डेवलपमेंट बैंक के अभी नए अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है, ये आपको बताना है। फिर है वर्ल्ड बैंक के, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में है। इसके नए अध्यक्ष बने थे अभी डेविड मालपास और इसकी M D C F O सीएफओ मतलब होता है चीफ फाइनेंस ऑफिसर। कौन बनी है? भारतीय मूल की है अंशुला कांत। फिर है बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर आपके ढाका बांग्लादेश में है। बिम्स्टेक मतलब होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. अच्छा, बिम्स्टेक में टोटल कितने मेंबर कंट्रीज हैं? जितने इसमें नंबर ऑफ लेटर है, यानी कि सात। बांग्लादेश, इंडिया, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड और नेपाल और भूटान। और याद रखना बिम्स्टेक की चेयरमैनशिप श्रीलंका के पास है अभी, जो कि 2020 के एंड में थाईलैंड को दे दी जाएगी। येरेवन ये किस देश की राजधानी है? ये अर्मेनिया की राजधानी है। और माले, माले किस देश की राजधानी है? ये मालदीव की है। मालदीव की कैपिटल रुफिया है और प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सोली और इसकी संसद को पीपल्स ऑफ मजलिस कहते हैं। फिर है अंकटाड यानी कि United Nation Conference on Trades Development का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। और जेनेवा स्विट्जरलैंड में ही International Committee of Red Cross, World Trade Organization, World Meteorological Organization, World Intellectual Property Organization, World Economic Forum, इन सब के हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में ही है, ये भी याद रखना। मानस नेशनल पार्क आपका ये असम में है और असम में ही एक काजीरंगा नेशनल पार्क है जो कि एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है। एशियाटिक लायन किस नेशनल पार्क में पाए जाते हैं? गिर नेशनल पार्क में, गुजरात में ये। फिर है हेमिस नेशनल पार्क, ये अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये पहले जम्मू कश्मीर में आता था, लेकिन जब से दोनों यूनियन टेरिटरी बने हैं अब ये लद्दाख में आता है। और ये जो हेमिस नेशनल पार्क है ये हिम तेंदुआ स्नो लेपर्ड के लिए फेमस है। फिर किस राज्य के मरयूर गुड़ को जीआई टैग मिला था? तो केरल के, केरल के इडुक्की जिले का है ये मरयूर गुड़ जिसको मिला था जीआई टैग। जीआई मतलब ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइज, अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक शेयर नहीं किया है, इसे लाइक शेयर करना भूल गए हैं तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो। और अगर आप इसे शेयर करके सपोर्ट कर सकते हैं तो अपने किसी एक मित्र के साथ, या अगर आपका कोई स्टडी ग्रुप है तो वहाँ पे इसे शेयर ज़रूर कर देना। और अगर CRACK EXAM एप्लीकेशंस पे आप क्विज वगैरह सॉल्व करते हैं तो मेरी एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर वहाँ पे कोई एडवर्टीजमेंट आपको दिखता है तो प्लीज़ उस पर एक बार क्लिक ज़रूर कर दिया करें। मुश्किल से एक आध सेकंड आपका खर्च होगा, लेकिन उसे एप्लीकेशन को और बेहतर बनाने में मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलेगा, तो मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट ज़रूर करना। बढ़ते हैं आगे। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे, ये हमने कब मनाया? ये हमने 28 जुलाई को मनाया। विश्व बाघ दिवस वर्ल्ड टाइगर डे कब मनाते हैं? तो ये हम मनाते हैं 29 जुलाई को। फिर राष्ट्रीय प्रसारण दिवस नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे, ये 23 जुलाई को मनाते हैं। फिर अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस, ये हम मनाते हैं जब हम नेशनल टीचर डे मनाते हैं, यानी कि 5 सितंबर को। फिर राष्ट्रीय खेल दिवस नेशनल स्पोर्ट डे, ये हम महान हॉकी प्लेयर मेजर ध्यानचंद जी के जन्मदिन को मनाते हैं 29 अगस्त को। और एक इंटरनेशनल स्पोर्ट डे भी होता है जो हमने 6 अप्रैल को मनाया है, और एक वर्ल्ड एथलीट डे भी होता है जो हमने 7 मई को मनाया है। फिर अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस इंटरनेशनल लिटरेसी डे, ये हमने 8 सितंबर को मनाया। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस ये हम मनाते हैं 15 सितंबर को, और 15 सितंबर को ही आपका इंजीनियर्स डे भी मनाया जाता है। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या रही थी?
पार्टिसिपेशन यानी कि भागीदारी। फिर वर्ल्ड ट्राइबल डे, विश्व आदिवासी दिवस, ये हमने 9 अगस्त को मनाया। अंतरराष्ट्रीय ओजोन दिवस ये हमने मनाया था 16 सितंबर को और इसकी थीम क्या रही थी? 32 इयर्स एंड हीलिंग। फिर नेशनल हिंदी डे, ये हम 14 सितंबर को मनाते हैं और वर्ल्ड हिंदी डे बोलेंगे तो 10 जनवरी को मनाते हैं वर्ल्ड हिंदी डे, ये भी याद रखना। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज सबसे पहले वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा और उसके बाद वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आपका कोई स्टडी ग्रुप भी होता है तो प्लीज एक बार कम से कम वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करें। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करेंगे। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।